स्टार्ट है। अभिषेक, प्रिंस, छवि, कैसे हो? चलो बढ़िया, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। बिल्कुल आवाज़ आ रही है बच्चों? आवाज़ आ रही है बेटा? प्रिंस, छवि, आवाज़ आ रही है ना? अभिषेक, गौरव, आवाज़ आ रही है? चलो बेटा बात स्टार्ट करते हैं। अपना जो लास्ट लेक्चर हुआ था बच्चों उसमें अपन बात कर रहे थे रदरफोर्ड मॉडल की। ओके चलो बच्चों उसका आगे कंटिन्यू करते हैं। तो सेकंड मॉडल पर अपन आ गए थे, अपन डिस्कस कर रहे थे रदरफोर्ड मॉडल के बारे में। Rutherford model, Rutherford model, okay. Rutherford model के बारे में अगर हम बात करें बच्चों तो देखो अपन कैसे कह सकते हैं, जैसे अपन ने कहा था एटॉमिक मॉडल्स यानी एटम्स के अलग अलग डिफरेंट टाइप के मॉडल्स की अपन बात कर रहे थे। सबसे पहला मॉडल अपने डिस्कस किया था जैसे थॉम्सन मॉडल, उसके बाद नंबर टू पर अपन आए थे Rutherford model. Okay, Rutherford model के बारे में एक चीज तो अपन ने क्या कही थी कि एटम के जो फंडामेंटल पार्टिकल्स होते हैं उनकी पोजीशन के बारे में सबसे पहले सेटिस्फैक्शनरी एक्सप्लेनेशन किसने दिया था? रदरफोर्ड ने दिया था। सेटिस्फैक्शनरी एक्सप्लेनेशन का मतलब है जिस पर हम बिलीव कर सकें। ओके, क्योंकि उससे पहले थॉम्सन ने तो हर कुछ बोल दिया था, ऐसे होता है वैसे होता है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा कुछ है क्या? नहीं बच्चों। लेकिन रदरफोर्ड ने जो बताया था वो क्या था? एकदम करेक्ट था। ओके ठीक है। और रदरफोर्ड ने एटम की स्ट्रक्चर को कैसे एक्सप्लेन किया था बच्चों? अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट या गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट से एक्सप्लेन किया था। ओके, अपने वो दोनों स्टेटमेंट शायद नोट किए थे बेटा डायग्राम से पहले, याद है ना? दोनों स्टेटमेंट नोट कर लिए थे ना? ओके ठीक है बेटा। फिर अपन ने दो डायग्राम बना के देखे थे अपन अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट और गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट का क्या, कि जब क्या करते हैं कि गोल्ड फॉइल यानी जो गोल्ड होता है बेटा उसकी पतली सी प्लेट, ठीक है, थिन यानी जैसे अपना पेज होता है बेटा उसी के टाइप से क्या करते हैं एक प्लेट यूज करके क्या करते हैं इस पर अल्फा पार्टिकल की बीम पास किया रदरफोर्ड ने। ओके, उसके चारों तरफ एक बाउंड्री लगा दी, जैसे अपन वॉल लगाते हैं घर के चारों तरफ, वैसे इन्होंने क्या किया एक बाउंड्री का यूज किया जेड एन एस की लेयर का। ओके, इससे क्या पता चलता है जेड एन एस की लेयर का क्या फायदा होता है, क्योंकि डायरेक्टली अल्फा पार्टिकल की रेज जो पास होती है वो डायरेक्टली उसको देख नहीं सकते, लेकिन जेड एन एस की लेयर पर जहां वो कोलिजन करती है वहां पर आर्क प्रोड्यूस होता है। जैसे वेल्डिंग करते हैं तो देखा होगा जैसे ही इलेक्ट्रिक स्टिक लगाते हैं आर्क प्रोड्यूस होती नहीं होती, वैसे ही यानी स्पार्किंग होती है, आर्क प्रोड्यूस होती है। इसका मतलब पता चल जाता है जहां पर आर्क प्रोड्यूस हुआ मतलब वहां पर अल्फा पार्टिकल की कोलिजन हुई है। ओके, तो क्या होता है यानी इन्होंने जेड एन एस लेयर का यूज किया तो उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, इन्होंने ऑब्जर्व किया कि मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल क्या होते हैं, सीधे पास होते हैं। ओके ठीक है, कुछ अल्फा पार्टिकल क्या करते हैं किसी एंगल पर पास होते हैं और बहुत ही कम न के बराबर यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड में कोई वन पार्टिकल क्या आता है जिस पाथ से आता है उसी डायरेक्शन में वापस चला जाता है। क्लियर है? ठीक है। जब बाकी के साइंटिस्ट ने पूछा कि आपने कहा मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल सीधे चले जाते हैं, कुछ अल्फा पार्टिकल किसी एंगल पे जाते हैं, बहुत कम न के बराबर अल्फा पार्टिकल यानी वेरी नेग्लिजिबल अल्फा पार्टिकल क्या होता है जिस डायरेक्शन से आते हैं वापस उसी डायरेक्शन में चले जाते हैं, इससे हमें क्या मतलब है? ओके, हमें कोई मतलब है क्या? नहीं, हमें मतलब किससे है? एटम की स्ट्रक्चर के बारे में। कि आपने कहा मैं एटम की स्ट्रक्चर को समझाऊंगा, तो हम एटम की स्ट्रक्चर समझ में आए ना कि फालतू ये बच्चों वाला काम करने अल्फा पार्टिकल की रेज किधर जा रही है, हम ये देखने आए क्या? नहीं। तो बाकी साइंटिस्ट ने कहा कि ये बताइए एटम कैसा होता है, तो इन्होंने कहा थावस, ठीक है अब अच्छे समझना। तो इन्होंने एक अलग से डायग्राम बनाया था एटम का, याद है ना। फिर प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट करके जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था, तो इन्होंने क्या कहा, मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल क्या होते हैं, सीधे पास हो रहे हैं, इसका मतलब मैक्सिमम पार्ट ऑफ एटम क्या होता है, वेकेंट होता है, एम्प्टी होता है, फ्री होता है। ओके, कैसे? जैसे मैंने मार्कर वाला एग्जाम्पल लिया था बेटा, अगर इस मार्कर को क्या करूंगा, जैसे मैं सामने फेंक रहा हूं, क्लियर है, अगर मान लो ये गेट है, मान लो बेटा गेट की तरफ मैं फेंक रहा हूं, अगर ये गेट क्लोज है तब तो क्या होगा, इससे कोलिजन करके यही रहेगा, नहीं रहेगा, रहेगा। लेकिन अगर गेट ओपन है तो सीधा पास होगा, नहीं होगा? होगा बेटा। क्यों? क्योंकि हमें पता है इसके बीच में कोई बैरियर नहीं था तो ये सीधा पास हो गया। क्लियर है? यही बात इन्होंने कही क्या कि मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल सीधे पास हो रहे हैं, इसका मतलब एटम का मैक्सिमम पार्ट क्या होता है, वेकेंट होता है, क्योंकि मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल के पाथ में किसी भी टाइप का कोई बैरियर नहीं होता और वो सीधे निकल जाते हैं। क्लियर है? ओके, ठीक है। फिर इन्होंने क्या कहा, कुछ अल्फा पार्टिकल किसी एंगल पर क्यों जाते हैं, तो इन्होंने क्या कहा, अल्फा पार्टिकल तो no doubt bi positive helium nucleus होते हैं, याद है ना। तो इन्होंने क्या कहा था, अल्फा पार्टिकल तो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, इसका मतलब एटम का जो सेंट्रल पार्ट होता है वो पॉजिटिव होता है, या फिर इसका most of this total positive charge इसके सेंट्रल पार्ट में प्रेजेंट होता है। तो क्या होता है, एक फिक्स डिस्टेंस तक तो क्या होगा, अल्फा पार्टिकल इसकी तरफ जाएगा, और जब इस सेंट्रल पॉजिटिव चार्ज पास के पार्ट के बहुत ज्यादा पास चला जाता है, जैसे मान लो मार्कर है, ये न्यूक्लियस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये अल्फा पार्टिकल को पास कर रहा है, तो ये तो इसका फिक्स है, लेकिन अल्फा पार्टिकल क्या है बेटा, इसके लिए जैसे मैंने कहा ये क्या है, पॉजिटिव चार्ज पार्ट है, ये पॉजिटिव चार्ज पार्ट है, तो अल्फा पार्टिकल इस पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल के पास में जाएंगे, कुछ डिस्टेंस तक तो पास में जा सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा पास जाएंगे तो क्या करेंगे, रिपल्सन फोर्स फील करते हैं और अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेते हैं। जैसे मैंने मैग्नेट वाला एग्जांपल दिया था, याद है ना, मैग्नेट के क्या करेंगे, सेम पोल वाले मैग्नेट को हम एक दूसरे की तरफ लेके आ रहे हैं बच्चों, तो हमें पता है अपन चाहे कितना ही फोर्स लगा दे थोड़ी दूर तक तो एक दूसरे के पास आएंगे, फिर अचानक एंगल चेंज करते हैं, नहीं करते हैं, करते हैं बच्चों, डायरेक्शन चेंज कर लेते हैं। क्लियर है? सेम वैसा ही केस है। तो इन्होंने क्या कहा, इसका मतलब एटम का जो मैक्सिमम पार्ट होता है पॉजिटिव चार्ज पार्ट, वो क्या होता है, इसके सेंटर में होता है। क्लियर है? ठीक है। फिर इन्होंने कहा, आपने कहा कि मैक्सिमम जो पार्ट होगा कोई दिक्कत नहीं है, वेकेंट होता है, पॉजिटिव चार्ज पार्ट सेंटर में होता है, ये भी मान लेते हैं। फिर आपने कहा कि बहुत कम नेग्लिजिबल अल्फा पार्टिकल जिस डायरेक्शन में से जाते हैं उसी डायरेक्शन में वापस आ जाते हैं, इसका रीजन क्या है? तो इन्होंने क्या कहा, ये जो सेंट्रल पार्ट होता है ये हार्ड होता है, सॉलिड होता है। क्लियर है? हार्ड होता है, सॉलिड होता है, तो अगर अल्फा पार्टिकल इस पॉइंट पर कोलिजन करेगा तो वापस उसी डायरेक्शन में आ जाएगा। क्लियर? और ये नेग्लिजिबल नंबर में क्यों होता है? क्योंकि बीच का जो सेंट्रल पार्ट होता है हार्ड होता है, वो क्या होता है, बहुत ही कम होता है, न के बराबर होता है। क्लियर है? तो इस नेग्लिजिबल पार्ट से जब कोई नेग्लिजिबल पार्टिकल टकराएगा, सीधी सी बात है खुद ही वो पार्ट नेग्लिजिबल है, उससे कोलिजन करने वाले पार्टिकल भी क्या होंगे, नेग्लिजिबल होंगे बेटा, मैक्सिमम तो उसके साइड से निकल जाएंगे। यस और नो? क्लियर है? तो क्या होगा, जब नेग्लिजिबल अल्फा पार्टिकल इस सेंट्रल पार्ट से टकराते हैं तो क्या करते हैं, उसी डायरेक्शन में वापस चले जाते हैं। समझ में आ गया, क्लियर है। फिर इन्होंने क्या कहा, इसका मतलब सेंट्रल पार्ट पॉजिटिव होता है, इसका मतलब पॉजिटिव पार्ट है तो बीच में तो क्या होता है, प्रोटॉन होता है। क्लियर है। इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल कौन सा होता है, प्रोटॉन। इसका मतलब प्रोटॉन तो इसके सेंटर में होता है। क्लियर है। और इसका मतलब इलेक्ट्रॉन कहाँ हो सकते हैं, इसके चारों तरफ रिवॉल्विंग कर सकते हैं। इन्होंने सिर्फ आइडिया दिया था, कंफर्म तो इन्होंने भी नहीं बताया था, लेकिन इन्होंने आइडिया दे दिया था। और मैंने क्या कहा, जब इन्होंने मास का मेजरमेंट करके देखा तो क्या होता है, एटम का जो टोटल मास होता है, न्यूक्लियस का जो मास होता है, उनमें बहुत डिफरेंस आता है। तो इन्होंने क्या कहा था, इस डिफरेंस को मेंटेन करने के लिए एक तीसरा न्यूट्रल पार्टिकल भी न्यूक्लियस के अंदर होना चाहिए। इन्होंने आइडिया दिया था सिर्फ। क्लियर है। इसका मतलब इन्होंने एग्जैक्ट न्यूक्लियस के जैसे न्यूट्रॉन के बारे में बताया तो नहीं था, लेकिन फिर भी इसकी पोजीशन के बारे में जरूर बता दिया था कि वो न्यूक्लियस के अंदर होगा। यस और नो, क्लियर है बेटा। और आगे की स्टडी में पता चला कि एक्चुअल में न्यूट्रॉन नाम का कोई पार्टिकल होता है वो न्यूक्लियस के अंदर ही होता है। क्लियर है। तो इन्होंने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तीनों की पोजीशन के बारे में जो बात बताई थी वो करेक्ट थी या नहीं थी? करेक्ट थी बेटा। समझ में आ गया, क्लियर है, यस और नो। तो बच्चों लास्ट लेक्चर में अपने एक्सपेरिमेंट समझा था, आज पॉइंट टू पॉइंट इसके जो अपने रिजल्ट है बेटा वो लिखते हैं। क्लियर है। चलो नेक्स्ट पॉइंट लिखो, according to Rutherford model, according to Rutherford model one by one अपन लिखेंगे। According to Rutherford model, according to Rutherford model one by one अपन लिखेंगे बेटा। अकॉर्डिंग टू रदरफोर्ड मॉडल लिख लिए, डैश लगाए लिखो नीचे। नंबर वन, बार बार अपन को ये लिखने की जरूरत नहीं, अकॉर्डिंग टू रदरफोर्ड मॉडल ये होता है वो होता है, सीधा पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे। Okay, number one, most of the part of atom, most of the part of atom, sheet से मत पढ़ना बेटा, किसी बच्चे की कॉपी जेरोक्स करवा लेना अगर नोट्स नहीं है तो, वो तो बच्चों को दे दिए कब के, हॉस्टल में और भी बच्चे हैं इनके पास हो सकते हैं, बच्चों की कॉपी जेरोक्स करवा लेना बेटा, ठीक है। नहीं ऑफिस में नहीं बेटा, फिजिकल की वो कब की लेके जा चुकी है उसी के पास है वो। Most of the part of atom is, most of the part of atom is empty, most of the part of atom is empty, ठीक है। नंबर टू लिखो, the all positive charge, the all positive charge of atom, The all positive charge of atom is consist in its central part, is consist in its central part. The all positive charge of atom is consist in its central part, is consist in its central part, is consist in its central part. लिख लिए। और फिर इन्होंने क्या कहा, ये जो न्यूक्लियस होता है बेटा, एक काम करो इसका नाम भी लिख लेना। क्या कहा, all positive charge part is consist in its central part which is called nucleus, which is called nucleus, which is called nucleus, which is called nucleus. लिख लिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट लिखो, the part of volume of atom, the part of volume of atom, the part of volume of atom covered by nucleus, the part of volume of atom covered by nucleus, the part of volume of atom covered by nucleus is very less, the part of volume of atom covered by nucleus is very less, compare as compare as total volume of atom, compare as total volume of atom. Clear है, ठीक है। नेक्स्ट लिखो, proton and neutron, proton and neutron, proton and neutron are present, proton and neutron are present inside the nucleus, proton and neutron are present inside the nucleus, proton and neutron are present inside the nucleus when electron revolves, when electron revolves around the nucleus, when electron revolves around the nucleus, proton and neutron are present inside the nucleus when electron revolves around the nucleus. ठीक है, और यही इनसे गलती हो गई थी जो स्टेटमेंट नंबर फोर पे बोला ना, ये इसी बात को पकड़कर इनके जो मॉडल्स में कमियां ढूंढी गई थी। ओके, क्या होता अपन बात करेंगे बेटा, पहले इसके स्टेटमेंट अपन लिखते हैं, इन्होंने क्या कहा था और उन्होंने क्या कहा था, वो तो बात की बात है। ओके, ठीक है। एक अपन ने आपको बेटा याद हो तो अपन इसके ब्रैकेट में नाम लिखा था सोलर सिस्टम प्लेनेटरी मॉडल, याद है ना। तो क्या कहेंगे इस मॉडल को सोलर सिस्टम या प्लेनेटरी मॉडल भी बोला जाता है। एक्चुअल में क्यों, अपन जैसे यूनिवर्स में अपन क्या देखते हैं, जो सन होता है वो एक जगह फिक्स है या नहीं है, एक जगह फिक्स है बेटा, और जितने प्लेनेट होते हैं वो सारे उसके चारों तरफ रिवॉल्विंग करते हैं नहीं करते, करते हैं बेटा। इन्होंने भी यही कहा क्या कि जैसे सन एक जगह फिक्स होता है वैसे क्या होता है, न्यूक्लियस तो क्या होगा एक जगह फिक्स होते हैं। क्लियर है, न्यूक्लियस एक जगह फिक्स होगा और उसके चारों तरफ जैसे प्लेनेट क्या करते हैं रिवॉल्विंग करते हैं, वैसे क्या होता है इलेक्ट्रॉन उसके चारों तरफ क्या करेंगे, रिवॉल्विंग करेंगे। क्लियर है बेटा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट लिखो, this model this model is similar as solar system, this model is similar as solar system, this model is similar as solar system in which nucleus in which nucleus is represent to sun, in which nucleus is represent to sun, in which nucleus is represent to sun and the revolving electron around the nucleus, and the revolving electron around the nucleus, and the revolving electron around the nucleus are represent to planets. The revolving electron around the nucleus are represent to planets. The revolving electron around the nucleus are represent to planets, are represent to planets. Clear है बेटा? चलो बच्चों देखो, इन्होंने अपने जो अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में किसका यूज किया था, गोल्ड का यूज किया था। क्लियर है। आगे जाके जब एक्सपेरिमेंट किया गया तो पता चला जो ऑल जो हैवी मेटल्स होती है जैसे सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम, पैलेडियम, ये सभी क्या करती है, अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट को शो करती है। क्लियर है। तो बाय the पूछा जाए और कौन सी मेटल कर सकती है, जो हैवी मेटल होती है कॉइनेज मेटल भी बोला जाता है बेटा, मेटल्स की फॉर्म में यूज होती है। क्या करेंगे नॉर्मली खासकर यानी सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, प्लेटिनम, पैलेडियम, ये भी रिप्रेजेंट करती है। ओके, लिखो बेटा अगला statement, all heavy metals, all heavy metals such as such as board पे लिखा है बेटा A G, A U, P T and P D, silver, gold, platinum, palladium are represent to alpha scattering experiment, are represent to alpha scattering experiment, are represent to alpha scattering experiment.
क्लियर है? चलो बच्चों, ये अपने बात की है बोर यानी रदरफोर्ड मॉडल के अकॉर्डिंग हमें क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या इन्होंने बताया था। ओके चलो बेटा अब बात करते हैं ड्रॉबैक ऑफ, लिखो बेटा हेडिंग लिखो, drawback of Rutherford model, drawback of Rutherford model. बच्चा कहेगा सर आपने तो कहा था कि सबसे ज्यादा माइंडेड वर्क इन्होंने ही किया था, फिर भी इसमें कोई ना कोई कमी थी क्या? मैंने क्या कहा था बच्चों, कमी सब में होती है, आप में, मुझ में, शाहरुख खान में भी है, याद है ना? तो इसमें भी कुछ ना कुछ कमी थी। आपको पता है दुनिया कमी ढूंढ ही लेती है बेटा। ओके वही बात है बच्चों, देखो क्या कहेंगे, इसमें भी कमी थी। सबसे पहले कमी की अगर अपन बात करें बच्चों तो क्या था, this model does not explain about stability of atom. ठीक है, इनसे पूछा गया कि ठीक है मान लेते आपने कहा ऐसा पॉजिटिव चार्ज ऐसा होता है, इलेक्ट्रॉन चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, ये होता वो होता, तो ये बताओ एटम स्टेबल कैसे होता है? अरे नेचर में कोई भी पार्ट कुछ भी है बच्चों, वो एग्जिस्ट अगर करता है तो उसे स्टेबल होना पड़ेगा, नहीं पड़ेगा? अनस्टेबल होगा तो नेचर उसे टिकने देती है क्या? नहीं बेटा। क्लियर है? वैसे इनसे बोला गया एटम अगर नेचर में एग्जिस्ट करता है तो वो स्टेबल कैसे होगा, फिर अपने आप को मेंटेन कैसे रखेगा? हाँ आगे जाके पता चला गया कि कोई इलेक्ट्रॉन लॉस कर सकता है, कोई गेन कर सकता है ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए, स्टेबल होने के लिए, यस और नो, वो आगे जाके पता चला। लेकिन रदरफोर्ड को इनके बारे में कोई आइडिया नहीं था बच्चों। ओके लिखो बेटा पहला statement, this model this model does not explain about stability of atom, this model does not explain about stability of atom, this model does not explain about stability of atom. ठीक है, एक और लिखो बेटा, number two, this model this model does not explain to Maxwell's theory, this model does not explain to Maxwell's theory, this model does not explain to Maxwell theory. ठीक है, ये मॉडल क्या करता है, मैक्सवेल थ्योरी को एक्सप्लेन नहीं करता। ओके बच्चों देखो सबसे ज्यादा लफड़ा किया था मैक्सवेल ने ही किया था बेटा। ठीक है, सबसे ज्यादा इस कॉन्सेप्ट पर जो रोना धोना किया था, बहुत ही जबरदस्त माइंडेड वर्क था, लेकिन फिर भी मैक्सवेल ने सारा सत्यानाश कर दिया था। ओके, जैसे ही मैंने क्या कहा था, मैक्सवेल ने उस एक बात को पकड़ लिया था, क्या कि आपने ये कहा है कि प्रोटॉन न्यूट्रॉन तो क्या होता है, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है, और इलेक्ट्रॉन क्या करता है, न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्विंग करता है। ओके ठीक है, मैक्सवेल ने कहा कि ठीक है इधर आओ सर, इधर आओ रदरफोर्ड जी इधर आओ, एक बात बताइए, मैक्सवेल ने क्या कहा, आपने बोला है कि ऐसे होता है एटम, क्लियर है, नो डाउट ऐसे होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ओके ठीक है, तो इन्होंने क्या कहा कि जैसे मेरा एक्सपेरिमेंट क्या कहता है, आपने तो कहा कि एटम ऐसे होता है, कोई दिक्कत नहीं है कि बीच का सेंट्रल पार्ट न्यूक्लियस बोलेंगे, चारों तरफ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग करेगा। ओके ठीक है, मेरा एक्सपेरिमेंट जो है क्या, कि जब कोई चार्ज पार्टिकल क्या होता है, एक्सेलरेटेड होता है या मूवेबल फॉर्म में होता है, तो कंटिन्यूअसली क्या करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फॉर्म में क्या करेगा, एनर्जी लॉस करेगा। यस और नो? अरे मैक्सवेल थ्योरी क्या बोलती है बेटा, यही बात तो बोलती है, याद है ना। मैक्सवेल थ्योरी में अपन ने क्या कहा, जब कोई चार्ज पार्टिकल होता है वो क्या करेगा, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी लॉस करेगा नहीं करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तो फॉर्म में क्या करता है, एनर्जी लॉस करता है। यस और नो, क्लियर है? क्योंकि ये रेस्ट में थोड़ी है, ये मूवेबल फॉर्म में है बच्चों, तो हमें पता है मूवेबल फॉर्म में तो क्या करेगा, एनर्जी लॉस करेगा नहीं करेगा। जैसे अपनी बात कर सकते हैं, चाहे व्हीकल की बात कर सकते हैं, नेचर का रूल यही है बच्चों। अपन अगर मान लो वॉक कर रहे हैं या फिर अपने व्हीकल का यूज कर रहे हैं, व्हीकल चल रहा है, तो क्या करेगा, अपनी एनर्जी की बात, अपना ए टी पी यूज करते हैं, व्हीकल क्या करेगा, पेट्रोल डीजल का यूज करेगा। यस और नो? तो कहने का मतलब क्या है, अगर कोई भी सबस्टांस है वो मूवेबल फॉर्म में है तो कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस जरूर करेगा। यस और नो, क्लियर है? ठीक है। यही बात इन्होंने कही कि मैक्सवेल ने क्या कहा कि सर मेरा जो एक्सपेरिमेंट है क्या, कि इलेक्ट्रॉन जब इसके चारों तरफ रिवॉल्विंग करेगा तो क्या करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फॉर्म में एनर्जी लॉस करेगा। यस और नो? इसका मतलब इलेक्ट्रॉन कंटिन्यूअसली एनर्जी लॉस करता जाएगा, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम होती जाएगी। तो ये बताओ इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, न्यूक्लियस है पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, अगर इसकी एनर्जी बहुत कम हो जाएगी तो सीधी सी बात है, ये बताओ पॉजिटिव चार्ज इसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा या नहीं करेगा? अरे बॉल वाली बात है बेटा, हमें पता है अपन बॉल को ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो क्या होता है, ऊपर की तरफ कब तक जाती है, जब तक उसकी एनर्जी ज्यादा होती है ग्रेविटेशनल फोर्स से। यस और नो, क्लियर है? हमारे थ्रू दी गई एनर्जी जब तक ग्रेविटेशनल फोर्स से ज्यादा होगी तब तक वो ऊपर की तरफ मूव करेगा। यस और नो? एक ऐसा पॉइंट आएगा जिस पर वो रेस्ट पोजीशन में आ जाएगा, टॉप पॉइंट पर। यस और नो? ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे थ्रू दी गई एनर्जी ग्रेविटेशनल फोर्स के थ्रू लगने वाली एनर्जी के इक्वल हो जाती है। जैसे ही नेक्स्ट पॉइंट पर हमारे थ्रू दी गई एनर्जी यानी इसके अंदर जो एनर्जी प्रेजेंट है वो ग्रेविटेशनल फोर्स से कम हो जाए तो ग्रेविटेशनल फोर्स डोमिनेट करने लगता है और वापस नीचे की तरफ आने लगता है। यस और नो? यही बात इन्होंने कही कि अगर इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, रिवॉल्विंग करता हुआ इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फॉर्म में एनर्जी लॉस करेगा। मेरा एक्सपेरिमेंट ये कहता है। ओके, अगर ये एनर्जी लॉस करेगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बहुत कम हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बहुत कम हो जाएगी तो धीरे धीरे क्या होगा, न्यूक्लियस इसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा नहीं करेगा, क्योंकि न्यूक्लियस पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, ये नेगेटिव चार्ज पार्टिकल, तो फिजिक्स के रूल के अकॉर्डिंग अपोजिट चार्ज में अट्रैक्शन तो होगा। ओके, इसका मतलब क्या होगा, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग करता हुआ एनर्जी लॉस करता जाएगा, एनर्जी लॉस करता जाएगा तो न्यूक्लियस धीरे धीरे क्या करेगा, इसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करता जाएगा। ओके, और अगर न्यूक्लियस इसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करता जाए तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बहुत ज्यादा पास आ जाएगा। यस और नो? और अगर जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बहुत ज्यादा पास आ जाएगा तो हमें पता है जैसे न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन हो सकते हैं तो क्या होगा, यानी लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स इतना ज्यादा हो जाएगा कि न्यूक्लियस क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर खींच लेगा, यानी इलेक्ट्रॉन भी न्यूक्लियस के अंदर चला जाएगा। यस और नो? और जब प्रोटॉन न्यूट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर हो सकते हैं तो इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं हो सकता?
मैक्सवेल ने यह बात पूछी, रदरफोर्ड के पास इसका कोई जवाब नहीं था। मैक्सवेल ने क्या कहा, सर आपने ये बताया कि एटम क्या होता है, इस टाइप का होता है कि प्रोटॉन न्यूट्रॉन तो न्यूक्लियस के अंदर होंगे और इलेक्ट्रॉन तो ओनली न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्विंग करेगा, चक्कर लगाएगा। आपने एक भी कंडीशन ऐसी नहीं बताई कि इलेक्ट्रॉन भी न्यूक्लियस के अंदर जा सकता है, आपने कुछ भी ऐसा नहीं बताया। और मेरा एक्सपेरिमेंट ये कहता है कि जैसे आपने बोला है उसके अकॉर्डिंग तो ये एनर्जी लॉस करता करता धीरे धीरे न्यूक्लियस के पास जाएगा और न्यूक्लियस के पास जाता जाता एक पॉइंट ऐसा आएगा, क्या होगा कि ये भी न्यूक्लियस के अंदर चला जाएगा। तो जैसे प्रोटॉन न्यूट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर होते हैं वैसे इलेक्ट्रॉन भी न्यूक्लियस के अंदर चला जाएगा, फॉल इन न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर गिर जाएगा। कहने का मतलब है ये भी प्रोटॉन न्यूट्रॉन की तरह न्यूक्लियस के अंदर जा सकता है। समझ में आया? और इस बात का रदरफोर्ड के पास कोई जवाब नहीं था। समझ में आ गया? क्लियर है बेटा? ये इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक था। क्लियर है बेटा? तो अपन ने क्या कहा, इस चीज को स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख लो। अपन ने क्या लिखा, this model does not explain about a Maxwell theory. Okay ठीक है, नीचे लिख लो बेटा, according to Maxwell theory, according to Maxwell theory, according to Maxwell theory, according to Maxwell theory, the revolving electron around the nucleus, the revolving electron around the nucleus, according to Maxwell theory, the revolving electron around the nucleus continuously lost its energy, continuously lost its energy in form of electromagnetic waves. The revolving electron around the nucleus continuously lost its energy in form of electromagnetic waves, in form of electromagnetic waves. ठीक है, so the revolving electron continuously comes closer to the nucleus, धीरे धीरे लगातार न्यूक्लियस के पास आता जाता है। So the revolving electron continuously comes closer to the nucleus, the revolving electron around the nucleus, so the revolving electron continuously comes closer to the nucleus, ठीक है, and finally fall in nucleus, and finally fall in nucleus and makes unstable, to the structure of atom and makes unstable to the structure of atom. Atom की स्ट्रक्चर को अनस्टेबल बनाता है। अनस्टेबल बनाता है मतलब जैसी स्ट्रक्चर होती है उससे कुछ अलग डिफरेंट कंडीशन आती है। Makes unstable to structure of atom. Clear है? ये बच्चों जटिल संरचना बना लो, कैसे बताया इन्होंने। प्रिंस, छवि, अभिषेक बन जाएगी क्या? नहीं बनेगी? बना ली सर प्रिंस, क्या बात। चलिए चलो बेटा, एक्चुअल में स्टूडेंट लाइफ में भी सेम होता है, ठीक है। फैक्ट है बेटा ये, क्या जो इस चीज को कंट्रोल कर लेता वो डूबने से बच जाता है। ओके, स्टूडेंट लाइफ में क्या होता है बेटा, फैक्ट है ये, डाइवर्ट होना, डाइवर्जन होना। ओके, एक ही पाथ में चलते जा रहे हो बेटा, जिस सोच के साथ आप घर से आए थे, जिस सोच के साथ, थॉट के साथ कोचिंग आए थे, उसमें रिवॉल्विंग करते रहोगे, उस पर चलते रहोगे तो सक्सेस हो बेटा। आ गया समझ में? अगर कंटिन्यूअसली डाइवर्ट होते जाओगे, ये आपका क्या है बेटा, अनसक्सेस। बात समझ में आई क्या? ये अनसक्सेस है। जितना ज्यादा क्या करोगे, अपनी एनर्जी लॉस करते जाओगे, फैक्ट है ये। और एनर्जी लॉस करने का सबसे बेस्ट मेथड है बेटा क्या, डाइवर्ट होना। समझ में आ गया? डाइवर्ट होना मतलब क्या है, मेरे पे ले लो, मैं अगर मेरी एनर्जी लॉस करूं किस वे में, कोई करा साथ का फ्रेंड करा ये कर लो, मेरे घर वाले करें ये कर लो, कोई और करा ये कर लो, कोई और करा ये कर लो। दुनिया के बारे में अगर सोचता जाऊंगा, नो डाउट मैं डाइवर्ट होऊंगा, और डाइवर्ट होऊंगा तो मैं एनर्जी लॉस करूंगा नहीं करूंगा? करूंगा बेटा, ये ध्यान रखना। और अगर मैं एनर्जी लॉस करता गया, इसका मतलब मेरी एनर्जी कम पड़ती गई, तो ग्रेविटेशनल फोर्स मान लो, न्यूक्लियस का फोर्स मान लो बेटा, ये आपकी फेलियर है। आ गया समझ में? धीरे धीरे आपको अपनी तरफ खींचता जाएगा, यस और नो, और लास्ट में हम इसके अंदर गिर जाते हैं बेटा। नेचर का रूल होता है, ये ध्यान रखना बेटा। ओके, इसका मतलब, कहने का मतलब क्या है, बस अपनी धुन में चलते रहो बेटा। वो कहते हैं ना, मेंटल में जीनियस में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं होता बेटा, ठीक है। अरे मेंटल और जीनियस को वही बात है, दुनिया मेंटल किसको, लोग आप मेंटल क्यों कहते हैं किसी को, किसी की सुनता ही नहीं है, होता नहीं होता, किसी की सुनता नहीं, अपनी धुन में मस्त रहता है बेटा। और बड़े बड़े जीनियस हुए वो ऐसे ही हुए हैं। क्लियर है? अब सीधी सी बात है, जब वो किसी और की बात नहीं सुनते तो खुद की क्या सुनेंगे? समझ में आ गया? उनका मन बार बार कहेगा बेटा ऐसा मत कर, फिर भी वो कहेगा बेटा ऐसा करेगा, ठीक है। बेटा पढ़ाई मत कर, बेटा तो पढ़ेगा, बेटा ये मत कर, बेटा तो ऐसा करेगा। कहने का मतलब क्या है, एक बार तुमने जो डिसाइड कर लिया बेटा, उसके लिए जी जान लगा दो।
आ गया समझ में? फिर डाइवर्ट होने की जरूरत ही नहीं है, एक रास्ते पे चलोगे नो डाउट बेटा डेस्टिनेशन आएगा ही आएगा, क्लियर है। लेकिन डाइवर्ट हो जाओगे, अपनी एनर्जी का तुमने लॉस कर दिया। जिंदगी होती है बेटा कॉनकेव कॉन्वेक्स लेंस की तरह। टेंथ में शायद तुम लोगों ने पढ़ा है और नहीं आ गया होगा टेंथ की साइंस में, ठीक है, लेकिन फिजिक्स में रे ऑप्टिक्स में बहुत अच्छे से आता है। कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस वाली बात करते हैं। लाइट को फोकस कौन करता है, कॉनकेव या कॉन्वेक्स? कॉन्वेक्स वाला, ध्यान है ना, ठीक है। बचपन में बचपन में क्या, अभी बच्चे ही हो तुम लोग, एक्सपेरिमेंट अभी भी कर, कर सकते हो बेटा। कभी एक्सपेरिमेंट किया होगा लाइट वाला, नीचे पेपर रखते हैं, हमने तो ऐसे फालतू जुगाड़ बहुत किए थे। नीचे पेपर रखते हैं, कॉन्वेक्स लेंस यूज करते हैं, तो क्या करते हैं, सनलाइट इस पर आती है लेंस पर, और पेपर क्या करता है, धीरे धीरे बर्निंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, होता नहीं होता। लेकिन वही कॉनकेव लेंस अगर आप यूज करोगे तो चाहे पूरे दिन बैठे रहो, पेपर कभी जलेगा क्या? लेंस देखो बेटा डिफरेंस किसमें है, लाइट वही है, पेपर वही है, एक्सपेरिमेंट करने वाले आप भी वही हो, डिफरेंस किसमें है? लेंस में। लेंस क्या कर रहा है, एक कंडीशन में एनर्जी को एक जगह फोकस करवा रहा है, दूसरी कंडीशन में क्या कर रहा है, एनर्जी को डाइवर्ट कर रहा है। आ गया समझ में? अगर अपनी एनर्जी को एक जगह तुमने फोकस करना सीख लिया बच्चों, तो ये ध्यान रखना दुनिया की कोई भी ताकत तुम्हें फैल मतलब करवा ही नहीं सकती। समझ में आ गया? अगर तुमने एनर्जी को एक जगह फोकस करना सीख लिया तो जिंदगी में तुम कभी भी फेल हो ही नहीं सकते, चाहे कोई भी फील्ड हो बेटा। आ गया समझ में? अरे सिंपल सी बात है, हमने अपना कोचिंग स्टार्ट किया, कोई दिक्कत नहीं है, कई साल बाकी कोचिंग्स में काम किया, हमें क्या कोचिंग्स वाले ऑफर नहीं करते? ये कोचिंग वाले कहते हैं सर हमारे पास आ जाओ इतना दे देंगे, हमारे पास आ जाओ इतना दे देंगे। अगर हम हर दूसरे दिन भागते फिरे कि चलो आज ये कोचिंग ज्वाइन कर ली, आज वो कोचिंग ज्वाइन कर ली, तीसरे दिन वो कोचिंग ज्वाइन कर ली, तो खुद की जगह सक्सेस हो सकते हैं क्या? नो बेटा। लेकिन कोई कितना ही लालच दे, हमें पता है खुद खुद की जगह है। आ गया समझ में? एक बार जो डिसाइड कर लिया ये करना है तो करना है, फिर चाहे फायदा नुकसान हो अलग है, करना है तो करना है। एक काम को फोकस रख के करेंगे तो नो डाउट रिजल्ट आएगा ही आएगा। क्या कहा? चलो बेटा, तो ये बात हमेशा ध्यान रखना, एनर्जी को एक जगह फोकस करने सीख जाओ बेटा, और ये आपकी जिंदगी का इनिशियल फेज है। ओके, खासकर इलेवंथ के बच्चे हैं, इलेवंथ के बच्चे मैं कई बार कहता हूँ, अभी तो तुम अंडे से निकले ही नहीं। अंडे से निकलने का मतलब ये है बेटा, जब तक तुम इलेवंथ ट्वेल्थ में सिलेबस पढ़ोगे इलेवंथ ट्वेल्थ का, ठीक है, अभी तक तो ट्वेल्थ तक तो कोई दिक्कत नहीं है बेटा, मम्मी पापा की गोद में हो, जब दुनियादारी तो तुम अभी सीखोगे, इलेवंथ ट्वेल्थ का सिलेबस पढ़ोगे तुम्हें एक्चुअल में पता चलेगा दुनियादारी क्या है। टेंथ तक पढ़ना एक अलग इश्यू है, उससे कोई खास बड़ी बात नहीं है, लेकिन अब तुम्हारे दिमाग क्या, पैसेंस क्या, तुम्हारा फोकस क्या, सबका बेटा वही बात है, एग्जाम होगा, ठीक है। तुम्हारे सब्जेक्ट का एग्जाम तो बाद में होगा, उससे पहले तुम्हें पता लगातार दो साल किसका एग्जाम होगा, तुम्हारे फोकस का, तुम्हारे डेडिकेशन का, तुम्हारे डिटर्मिनेशन का। ओके, तुम अपने टारगेट पे कैसे फोकस रख पाते हो। चाहे फैमिली मेंबर तुम्हें डाइवर्ट करेंगे कि बेटा शादी है आजा, मौसी है, चाचा है, चाची है, ठीक है, दो तुम्हें कई तरीके से डाइवर्ट करेंगे, मेरे बेटे की मेरी बेटी की शादी है, वहाँ जाओ वहाँ जाओ वहाँ जाओ, तुम वही बात है एक हफ्ते तक नागी डांस कर रहे हो, फायदा क्या हुआ? तुम्हें खुद को पता होना चाहिए। प्रिंस छवि, ऐसा तो नहीं ना कि तुम लेट लेट के डांस कर रहे हो बेटा जमीन पे, लोग तुम्हें रोक रहे हैं, रुक जा रुक जा रुक जा, शादी खत्म होगी तब भी तुम रुकने का नाम ही नहीं ले रहे। नहीं बेटा, लोग तुम्हें डाइवर्ट करने के तुम्हारे पास बहुत से ऑप्शन आएंगे इन दो साल में, तुम्हें पता होना चाहिए क्या सही है मेरे लिए। आ गया समझ में? तो ये ध्यान रखना बेटा, जिंदगी में फोकस रखना सीख जाओ, ठीक है, और टाइम के साथ चलना सीख जाओ बेटा। आ गया समझ में? टाइम के साथ चलना सीख जाओ, ये जिंदगी की सबसे बेस्ट कंडीशन है बेटा। टाइम के साथ चलना नहीं सीखोगे जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते, मान के चलना। ओके, चाहे तुम कई सारी हिस्ट्री उठा के देखो बेटा, चाहे मोबाइल फोन हो, चाहे कुछ भी हो बेटा, तुम जब बच्चे थे, तुम तो शायद पैदा हुई उस टाइम, तो टू थाउजेंड थ्री में फोर में तुम्हारी एंट्री हुई थी दुनिया में। नोकिया का फ़ोन सबसे बेस्ट फ़ोन आता था उस टाइम, सबसे बेस्ट फ़ोन। लेकिन एंड्रॉयड वर्जन की जब बात की गूगल ने, माइक्रोसॉफ्ट ने, नोकिया ने मना कर दिया कि नहीं मैं तो इसी रास्ते पर चलूंगा। गौरव दिमाग में सेट कर लेना बेटा इस बात को। नोकिया ने कहा मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा एंड्रॉयड। तो बाकी जो स्मार्टफोन थे, एप्पल है, जब मान लो एप्पल तो फिर भी आई ओ एस वर्जन यूज़ करता है, उसका लेवल तो अलग ही है, लेकिन सैमसंग जैसे अदर जो कंपनीज थी उन्होंने एंड्रॉयड यूज़ किया और नोकिया मार्केट से ख़त्म ही हो गया। समझ में आ गया? टाइम के साथ चलना सीखो। तुम जब दुनिया में आए नहीं थे उस टाइम कोडेक वगैरह कैमरे आते थे, केशियो घड़ी आती थी, क्लॉक आती थी, ठीक है, ये केडियो आ गई, उसके पहले एरोजिनल आती थी, केशियो, केशियो घड़ी, कोडेक कैमरा, उनके टक्कर में कुछ था ही नहीं। लेकिन अपडेट करना टाइम के साथ, टाइम के साथ अपडेट करना जो होता है वो टाइम के साथ अपडेट नहीं किया, मार्केट से खत्म हो गया। समझ में आ गया? ये ध्यान रखना बेटा, ये हर कंडीशन में इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। ओके, हम भी क्लास में ऐसे कभी मोबाइल फ़ोन ही यूज़ नहीं करते थे, एक तरफ फेंक देते थे मोबाइल को। लेकिन अब टाइम की कंडीशन ऐसी आ गई, बीच में ये फांसी का फंदा लटका के रखना पड़ता है, ये भी रखना पड़ता है, सामने इस पर फोकस रखना पड़ता है, बार बार में कंप्यूटर की स्क्रीन पर देखना पड़ता है, मोबाइल भी चेक करना पड़ता है। क्यों? टाइम की रिक्वायरमेंट है बेटा, आगे टाइम यही है। समझ में आ गया? टाइम के साथ चलेंगे तो हमारा ही फायदा है, लेकिन टाइम के साथ अगर नहीं चलेंगे तो लॉस खुद का ही है बेटा। आगे हम कह ले मैं तो ऑनलाइन नहीं पढ़ा सकता, ये नहीं कर सकता, कोई किसी का कुछ नहीं बिगड़ेगा, मैं नहीं पढ़ाऊंगा तो कोई और पढ़ा लेगा। बात समझ में आई क्या? तो भी फोकस बेटा, ध्यान रखना, करियर पर हमेशा फोकस करो और उसको सीरियसली लो बेटा। जितना तुम लाइटली लोगे रिजल्ट उतना ही लाइट आएगा, टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट वाला, ठीक है। जितना तुम सीरियस रह के फोकस रह के काम करोगे रिजल्ट भी उतना ही बेटर आएगा बेटा, ठीक है। चलो बेटा, तो ये बात करते हैं, तो ये तो अपन ने क्या कहा, रदरफोर्ड छवि प्रिंस, बात समझ में आई क्या ना बेटा?
रिसोर्सेज का फर्क पड़ता है, सबसे ज़्यादा फर्क पड़ता है अपनी मेंटेबिलिटी का बेटा, ठीक है। रिसोर्सेज दुनिया में जितने सक्सेसफुल है सबके पास रिसोर्सेज नहीं होते, लेकिन अपन किसी काम को करना चाहते हैं, रिसोर्सेज अपन बना सकते हैं। नथिंग is impossible बेटा। किसी के पास रिसोर्सेज कम है, किसी के पास रिसोर्सेज ज़्यादा है, लोगों के पास वही बात है। अगर खाली रिसोर्सेज की वजह से ही होता तो दुनिया के जो भी मान लो सक्सेसफुल पर्सन है या पैसे वाले हैं, सभी के बच्चे सक्सेस होते, लेकिन सबसे ज़्यादा बर्बाद उन्हीं के बच्चे ही होते हैं। उनके पास रिसोर्सेज सारे हैं, मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है बेटा, गाड़ी है, ए सी है, सब कुछ उनके पास है, लेकिन फिर भी सारे हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी आती क्या? उनके बच्चों का सक्सेसफुल रेशियो होता है। सच बता रहा हूँ, तुमने कभी इतनी स्टडी नहीं की बेटा इस चीज़ में, लेकिन फिर भी ध्यान रखना, कई जगह तुम आगे दुनियादारी देखोगे पाँच दस सालों में जो पैसे वाले लोग होते हैं वो पैसे दे के डोनेशन करवा डोनेशन से एडमिशन करवा सकते हैं, लेकिन खुद के सिलेक्शन से जो सक्सेसफुल रेशियो होता है बेटा उनका टेन परसेंट भी नहीं होता, सच बात है ये। लेकिन जो मिडिल क्लास फैमिली से होता है, जिनके घर वालों का ये तक नहीं होता कि इस मंथ में काम नहीं करूँगा तो अगले महीने क्या कमाऊंगा, क्या खाएंगे बच्चे, क्या खाएंगे, सेविंग तो अलग बात है, उनके पास ये भी आइडिया नहीं होता कि अगर इस मंथ मेरी सैलरी नहीं आई तो घर वाले बच्चों का कैसे खुलाऊंगा, बच्चों की फीस कैसे जमा कराऊंगा, ये सारा अरेंजमेंट कैसे करूंगा। उनका जो सक्सेसफुल रेशियो होता है सिक्सटी परसेंट होता है। बात समझ में आई क्या? ये बात हमेशा ध्यान रखना बेटा। रिसोर्सेज किनके पास ज़्यादा है? पैसे वालों के पास ज़्यादा है। खाली रिसोर्सेज से दुनिया सक्सेस होती है, खुद की मेंटेबिलिटी का बेटा। आ गया समझ में? ठीक है, ये हमेशा ध्यान, रिसोर्सेज अपन बना सकते हैं, हाँ ठीक है, किसी के पास लैपटॉप हो तो अपने पास लैपटॉप भले ही नहीं है, लेकिन आप हल्के फ़ोन से भी पढ़ सकते हैं, किसी से नोट्स लेके भी पढ़ सकते हैं, लेकिन हमारा पोटेंशियल चाहिए, मैं पढ़ सकता हूँ क्या, मुझे पढ़ना है क्या, अपन इस चीज़ को लेके बैठ जाएंगे मेरे पास रिसोर्स, एक्सक्यूज़ के लिए कभी रिजल्ट नहीं आता, मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है तो मैं कर ही नहीं सकता। वो मीराबाई चानू जो मेडल लेके आई इंडिया के लिए, उसके फादर कमाते टू थाउजेंड रुपीज़, या तुम्हारे फादर उससे तो ज़्यादा ही कमाते होंगे, सीधी सी बात मैक्सिमम टू थाउजेंड ज़्यादा ही कमाते होंगे। उसके घर पे आज तक वही बात है, बोले बिछाने के लिए भी कुछ नहीं है कि जिन पे वो सो सके, आज भी नीचे सोते हैं। लेकिन वही बात है, उसका हार्डवर्क औरों से अलग था। दुनिया तुम्हें कहती है कि मत करो मत करो मत करो, लेकिन तुम्हें तुम कर नहीं सकते। यही बात तो होती है कि मैं करके दिखाऊंगा। बात समझ में आई क्या? नवाजुद्दीन सिद्दीकी एक्टर, उसकी शक्ल क्या है, तुम लोग तो कुछ भी नहीं हो। उस बंदे की शक्ल के लिए लोग कहते थे तेरी, देखोगे नवाजुद्दीन सिद्दीकी, हाँ फैसल सबका बदला लेगा वो वाला, ठीक है। लोग कहते थे तेरी शक्ल ऐसी है तो क्या कर सकता है, ये और वो और वो और। पर एक ही बात कहता था कि मेरी माँ हमेशा कहती है एक दिन तो कचरे की भी जगह बदल जाती है, लोग यहाँ से वहाँ फेंक देते हैं, मैं यहाँ हूँ तो कहीं ना कहीं तो ज़रूर जाऊँगा। उस बंदे ने बीस साल भूखे रह रह के, बीस साल किसे कहते हैं, पंद्रह बीस साल तक भूखा रहा, एक टाइम खाना खा खा कर, लेकिन स्ट्रगल करता रहा कि एक दिन मेरा टाइम आएगा, एक दिन मेरा टाइम आएगा। और उसका जो टाइम आया है वही बात है, अलग ही लेवल पे है।
बात समझ में आई क्या? ये सब कहने सुनने में अच्छी बात लगती है, सक्सेस है सक्सेस है सक्सेस है। आज अपन बात करते हैं शाहरुख खान सबसे रिचेस्ट एक्टर है इंडिया में, वर्ल्ड में सेकंड नंबर पे है। लेकिन उसी शाहरुख खान की स्टोरी देखोगे, स्टार्टिंग के एक साल तक अपने दोस्तों से पैसे ले लेकर, उधार ले लेकर, डेली अपने दोस्तों से ट्वेंटी रुपीज़ लेता था उधार, एक साथ लूंगा तो बोले ज़्यादा सारे खर्च हो जाएंगे। डेली ट्वेंटी रुपीज़ लेके एक बर्गर दिन में खाया, एक बर्गर दस रुपये का शाम को खाया। ऐसे उसने ज़िंदगी निकाली है। तो वही बात है, ज़िंदगी की कंडीशंस बेटा अलग अलग है, तुम्हारा लेवल क्या है, तुम्हारा हार्डवर्क क्या है, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, रिसोर्सेज का फ़र्क पड़ता है, उससे ज़्यादा फ़र्क है मेंटेलिटी का। बात समझ में आई क्या? तुम उसको यूज़ कैसे कर रहे हो। अगर तुम्हें रिसोर्सेज का यूज़ नहीं करना आता तो वो तुम्हारे लिए यूजलेस है बेटा, सीधी सी बात है। अरे कोई मान लो कोई पी एच होते हैं, वो भी ऐसा कुछ कर जाते हैं, लेकिन हेल्दी होते हैं, और तुम्हें पता है मैक्सिमम नाइन्टी परसेंट बर्बाद हेल्दी होते हैं, जिनकी बॉडी एकदम परफेक्ट होती है फिर भी वो बर्बाद होते हैं, होते नहीं होते? रिसोर्सेज सारे उनके पास, हाथ पैर है, सब कुछ है, फिर भी उसका यूज़ ही नहीं करते। तो रिसोर्सेज होकर भी तुम यूज़ ही नहीं करे तो उसका फ़ायदा क्या? और तुम्हें कुछ कमी है लेकिन तुम्हारी will power इतनी ज़बरदस्त है, तुम्हारे एफर्ट इतने ज़बरदस्त है, रिसोर्सेज को साइड कर देते हैं। आ गया समझ में? तो ये ध्यान रखना, दुनिया में जो रिसोर्सेज जिनके पास अवेलेबल है उनका सक्सेस रेशियो बेटा टेन परसेंट भी नहीं है। लेकिन जिनकी कंडीशन, फैमिली कंडीशन शाम के खाने लायक कंडीशन भी नहीं है कि शाम को क्या खाएंगे, उनका सक्सेस रेशियो फिफ्टी परसेंट है। क्योंकि उनके अंदर एक आग होती है, मुझे करना है तो करना है, दुनिया इधर से उधर हो जाए, मुझे मेरा टाइम चेंज करना है, टाइम बदलना है। टाइम कब बदलेगा? जब मैं इसका मतलब मेरी जो कंडीशन है उसमें ऐसा हार्डवर्क करके दिखाऊं, मेरा प्रेजेंट ऐसा ज़रूर है, पास्ट ऐसा ज़रूर था, लेकिन फ्यूचर ऐसा नहीं होगा। ठीक है, बिल गेट्स ने क्या कहा है कि तुम गरीब पैदा होते हो तुम्हारी गलती नहीं है, ठीक है, गरीब पैदा होते हो इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, लेकिन तुम अगर गरीब मरते हो तो तुम्हारी गलती है। बात समझ में आई क्या? इसका कहने का मतलब क्या था, अगर तुम गरीब पैदा होते हो ये तुम्हारी किस्मत है, ऊपर वाले ने तुम्हें कहीं भी जन्म दे दिया वो अलग बात है, तुम्हारे हाथ में नहीं था, लेकिन तुम गरीब मरते हो इसका मतलब तुमने पूरी ज़िंदगी में कुछ किया ही नहीं। समझ में आ गया? तो ये ध्यान रखना, रिसोर्सेज हम खुद बनाते हैं। आ गया समझ में? मैंने मेरे मैंने फोर व्हीलर ली, मेरे खानदान में पहली फोर व्हीलर थी, तो सही है, मेरी नहीं, मैं तो चलो कुछ भी नहीं, तो कोई का एग्जाम्पल ले सकते, मेरे खानदान में पहली फोर व्हीलर थी, मैंने टेंथ पास की, मेरे इतने बड़े खानदान में पहला कोई बंदा था जिसने टेंथ पास किया। किसी पे भी तुम ले सकते हो बेटा, लेकिन अपने खुद में कुछ होना चाहिए कि हम कुछ कर सकते हैं, मैं कुछ कर सकता हूँ, मैं कुछ कर सकता हूँ, I can and I will, मैं कर सकता हूँ और मैं करूँगा। तुम्हारे अंदर अगर फायर है उसको बेटा, हाँ अगर फायर है तो तुम्हें को रोक नहीं सकता है, तो तुम्हें अगर ठंडे पड़े हो तो कोई तुम्हें कहीं नहीं लेके जा सकता। और सबसे बड़ा रीज़न वही है सक्सेस का, फोकस। आ गया समझ में? अगर डाइवर्ट हो गए, अगर हमें किसी ने कह दिया कि यार चलो ठीक है कोई बात नहीं, मेरी एक कोचिंग से बहस हो गई थी, बोले सर हमारे पास आ जाओ परमानेंटली। लास्ट ईयर हमने खाली एक ही सब्जेक्ट रखा था, ओनली chemistry. तो उन्होंने कहा था सर हमारे पास आ जाओ परमानेंटली। मैंने कहा परमानेंटली नहीं आ सकता, अगर बच्चे कह रहे हैं कि सर से पढ़ेंगे मेरी ज़रूरत है तो तीन चार क्लास ले सकता हूँ, चार क्लास मेरे यहाँ लेता हूँ, तीन चार क्लास ले सकता हूँ आपके लिए, इतना कर सकता हूँ। बोले सर अगर सिंगल पार्ट के लिए करोगे तो Sikar में चलेगा ही नहीं। अब ऐसा थोड़ी उनके कहते मैं लोक मार दूँ शाम को, ये तो चलेगा नहीं। मैंने कहा ये आपकी थॉट है, ये मेरी थॉट नहीं है। इनफाइनाइट तब तक चलेगा जब तक मेरे दिमाग में चलेगा। बात समझ में आई? मैं चाहता हूँ इनफाइनाइट चलेगा मेरे दिमाग में, तब तक वो चलेगा, कोई उसे बंद नहीं करवा सकता। उसी थी मेरे मन में है कि ये बंद हो, ये नहीं चलेगा, उसे कोई चला नहीं सकता। उनसे मैंने ये कहा ये आपकी थॉट है, कोचिंग नहीं चलेगी एक सब्जेक्ट में, चलेगी नहीं, दौड़ेगी ये, उड़ेगी ये, नो डाउट, कोई दिक्कत, टाइम के साथ हर काम होता है, लेकिन चलेगी, श्योर चलेगी। दुनिया तुम्हें क्या करी इंपॉर्टेंट नहीं है, तुम क्या कर रहे हो ये इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गया? तो मस्त रहा करो बेटा, खुश रहा करो और अपने टारगेट पे ऐसा फोकस रखा करो कि दुनिया तुम्हें हजार कोशिश करे तुम्हें डाइवर्ट करने की। बात समझ में आई? मुझे पता है मेरे लिए क्या सही है क्या गलत है। अगर मैं मेरी जगह सही हूँ तो कोई मुझे गलत साबित कर नहीं सकता, और मेरे में कोई कमी है तो कोई मुझे सही भी नहीं कर सकता। समझ में आ गया? तो जी जान लगा दो बेटा, मस्त रहो और खुश रहो और अपने टारगेट के लिए एकदम फोकस रखो अच्छे से। पेपर जरूर जलेगा, कॉन्पेक्स वाली बात है, पेपर जरूर जलेगा, रिजल्ट जरूर आएगा बेटा, लेकिन कब है? जब एक जगह फोकस रख के काम करोगे। ठीक है? आपने सुबह कहा बेटा मैं यहाँ जाऊँगा, शाम को कहा मैं वहाँ जाऊँगा, दूसरे दिन सुबह उठ के फिर मैं वहाँ जाऊँगा, कभी कोई काम आ सक सक्सेस हो सकता है क्या? कभी नहीं हो सकता बेटा। एक चीज़ एक बार तुमने डिसाइड कर लिया मुझे करना है, उसके बाद उसी में लग जाओ, दुनिया इधर से उधर हो जाए तुम्हारा टारगेट चेंज नहीं होना चाहिए। समझ में आ गया? ठीक है, ये हमेशा ध्यान रखना बेटा। चलो तो ये अपने बात की बेटा किसकी, रदरफोर्ड मॉडल की, कैसे होता है क्या होता है। प्रिंस, छवि, अरे छोटे छोटे बच्चों बात समझ में आई? कुछ कहा तो क्या कहा? चलो हमारे छविकांत जी ने कुछ कहा है बेटा, क्या हुआ, कोई डाउट? इम्पॉसिबल, प्रिंस का मैसेज है, impossible said I am possible, very good बेटा, बिल्कुल। छविकांत ने क्या कहा? According to research eighty percent resources twenty percent लोगों के पास है और ट्वेंटी रिसोर्सेज अस्सी परसेंट लोगों के पास है। बिल्कुल बेटा बात करते हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है, लेकिन फिर भी ध्यान रखना सक्सेसफुल रेशियो उन्हीं का ज़्यादा है जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है, क्योंकि उनके पास will power है। आ गया समझ में? रिसोर्सेज से कभी सक्सेस नहीं होते, will power से सक्सेस होते हो। आ गया समझ में? क्लियर बेटा? चलो बात करते हैं बच्चों अपने सबसे इंपॉर्टेंट मॉडल की बात करते हैं। सभी मॉडल्स में normally Bohr model, Bohr model, Bohr model.
Bohr model. बच्चों देखो मैंने इसको स्टार मार्क क्यों किया है, सभी मॉडल्स में एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही बेटा, काफी क्वेश्चंस इस पर बनते हैं, बोर मॉडल कैसे होता है क्या होता है। ओके, सबसे पहले बात करें बच्चों, देखो इधर ध्यान दो, बोर मॉडल के बारे में दो तीन बेसिक कॉन्सेप्ट्स की बात करें जो एग्जाम में पूछे हुए पूछे जा सकते हैं, तो क्या कहेंगे। सबसे पहला statement, this model is based on classical theory of physics and quantum theory of radiation. ये मॉडल किस पर बेस्ड है? क्लासिकल थ्योरी ऑफ फिजिक्स, यानी एटम के बारे में जो पुराने मॉडल चले आ रहे हैं, मैंने कहा था क्लासिकल मॉडल्स मॉडर्न मॉडल, याद है ना, ये किस में आता था? क्लासिकल मॉडल बेटा, पुराने मॉडल हमारे टाइम के मॉडल, याद है ना। अरे स्टार्टिंग के फोर तो क्या थे? क्लासिकल मॉडल में ही थे बेटा, यस और नो। तो वैसे तो ये फिजिक्स के क्लासिकल कॉन्सेप्ट है उन्हीं पर बेस्ड है, लेकिन इसमें किसको इंक्लूड किया गया? क्वांटम थ्योरी को इंक्लूड किया गया। इन्होंने क्या कहा, क्वांटम का मतलब क्या होता है? एनर्जी का लॉस या गेन करना, स्मॉल एनर्जी बंडल्स की फॉर्म में होते हैं जिन्हें क्वांटम या फोटोन कहते हैं, यस और नो। इन्होंने भी इसी कॉन्सेप्ट को यूज किया, इलेक्ट्रॉन एनर्जी का लॉस कर सकता है, गेन कर सकता है, इसके बेसिस पे अपने सेल या ऑर्बिट में चेंज कर सकता है। समझ में आ गया, क्लियर है। तो इन्होंने क्या कहा, ये क्लासिकल थ्योरी ऑफ फिजिक्स और क्वांटम थ्योरी ऑफ रेडिएशन पर बेस्ड था बेटा। ओके ठीक है। और जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया था बेटा थ्योरेटिकली क्या, to explain the structure of atom, quantum theory first time used by Bohr. समझ में आ गया, क्लियर है। इससे पहले रदरफोर्ड जी थे और थॉम्सन जी थे, उन्होंने क्वांटम का नाम भी लिया था क्या? नहीं। एटम के स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करने के लिए क्वांटम थ्योरी का फर्स्ट टाइम यूज किसने किया था? बोर ने किया था बेटा, क्लियर है, ओके ठीक है। और क्या कहेंगे, according to nuclear concept of Rutherford and quantum theory of Planck, Bohr gives following concepts. यानी इन्होंने मेनली क्या किया, दो कॉन्सेप्ट को इंक्लूड करके अपनी थीसिस दी बेटा, अपने एक्सपेरिमेंट के वजह रिजल्ट दिया, ऐसे होता वैसे होता। दो एक्सपेरिमेंट कौन कौन से, एक तो रदरफोर्ड वाला, क्लियर। अरे रदरफोर्ड वाले मॉडल में कोई कमी थी क्या? नहीं। वो तो क्या थे, जो उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे उनको वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे, बाकी जितना उन्होंने बताया था वो एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट था। ओके, तो इन्होंने क्या देखा, इन्होंने दिमाग लगाया कि बंदे ने चीज तो जोर की बताई है, बात तो एकदम सही है, तो इन्होंने रदरफोर्ड कॉन्सेप्ट को ही यूज किया, उसमें क्या इन्होंने ऐड कर दिया, प्लांक की क्वांटम थ्योरी जो हमने पढ़ी है बेटा उसको इंक्लूड कर दिया है, क्लियर है। तो रदरफोर्ड के कॉन्सेप्ट और प्लैंक क्वांटम थ्योरी दोनों को इंक्लूड करते हुए इसने काफी सारे कॉन्सेप्ट बताए, काफी सारे रिजल्ट्स इन्होंने बताए। ओके, क्या थे बेटा, वन बाय वन अपन बात करेंगे। ओके, लिखो बेटा एक दो स्टेटमेंट लिखो। सबसे पहले लिखो, this model based on this model based on This model based on classical theory of physics. This model based on classical theory of physics. This model based on classical theory of physics and quantum theory of radiations and quantum theory of radiation. This model based on classical theory of physics and quantum theory of radiation.
This model based on classical theory of physics and quantum theory of radiation and quantum theory of radiation, quantum theory of radiation. Clear है? चलो नेक्स्ट पॉइंट लिखो बेटा। To explain the structure of atom, to explain the structure of atom, to explain the structure of atom, quantum theory first time used by Bohr. To explain the structure of atom, quantum theory first time used by Bohr. To explain the structure of atom, quantum theory first time used by Bohr. To explain the structure of atom, quantum theory first time used by Bohr. चलिए चलो नेक्स्ट पॉइंट लिखो। ऑन the basis of, जो सेकंड पॉइंट अपने लिखा ना बेटा, to explain the structure of atom quantum theory first time used by Bohr, इसको स्टामा कर लेना, इस पॉइंट को स्टामा कर लेना, सेकंड पॉइंट जो हमने लिखा है। ओके, नेक्स्ट स्टेटमेंट लिखो। On the basis of nuclear concept of Rutherford, on the basis of nuclear concept of Rutherford, on the basis of nuclear concept of Rutherford, on the basis of nuclear concept of Rutherford and quantum theory of Planck and quantum theory of Planck, Bohr gives following concepts. Bohr gives following concepts. Bohr gives following concepts. ठीक है, एरो लगा दो। अब सीक्वेंस से वन बाय वन देखेंगे। यानी न्यूक्लियस, रदरफोर्ड के न्यूक्लियर कॉन्सेप्ट जो था बच्चों और प्लैंक की क्वांटम थ्योरी थी, उन दोनों के बेसिस पे बोर ने कई सारे कॉन्सेप्ट दिए बेटा। ओके, नंबर वन, सबसे पहले इन्होंने क्या कहा, electron revolves around the nucleus in a circular path. Electron क्या करता है, ये तो रदरफोर्ड ने ही बता दिया था, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्विंग करता है, लेकिन इन्होंने क्या कहा, electron revolves around the nucleus in circular path. Okay, लिखो बेटा नंबर वन, लिखो electron revolves around the nucleus in circular path.
लिख लिए। अब बेटा देखो क्या होता है, एक्चुअल मजे की बात क्या थी, देखो ये तो इन्होंने कह दिया था electron revolves around the nucleus in a circular path, electron nucleus के चारों तरफ सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है। अब मैक्सवेल तो इस चीज के लिए तैयार था कि जैसे भी कोई साइंटिस्ट बोल देगा कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग करता है न्यूक्लियस के चारों तरफ, मैं टूट पड़ूंगा, यस और नो। अरे मैक्सवेल तो तैयार था या नहीं था? हाँ बेटा, जैसे ही मैक्सवेल को पता चला कि फिर से किसी के दिमाग में खुन्नस जागी है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्विंग करता है, मैक्सवेल फिर से आया लुंगी उठा के। मैक्सवेल ने क्या कहा, आपने बोला है क्या कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग करेगा? बोर के पास आया, ये बताओ आप हो गया मिस्टर बोर, ठीक है मिस्टर बोर ये बताओ मेरा जो एक्सपेरिमेंट था, मेरे एक्सपेरिमेंट के अकॉर्डिंग क्या होता है, ये न्यूक्लियस होता है, ये एटम है, इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्विंग करेगा, तो कंटिन्यूअसली क्या करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फॉर्म में एनर्जी लॉस करेगा, और अगर इलेक्ट्रॉन एनर्जी लॉस करता जाएगा धीरे धीरे न्यूक्लियस के पास आएगा, समझ में तो आ रहा है क्या? अरे धीरे धीरे न्यूक्लियस के पास आता जाएगा, एक टाइम ऐसा आएगा इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बहुत कम हो जाएगी और न्यूक्लियस क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेगा, क्लियर है, और एटम क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा। जबकि आपने कहा इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, रिवॉल्विंग करेगा, तो कैसे करेगा? बोर ने कहा बोल लिया, मुंह बंद रख, बकवास बंद कर, चाय पानी पी और आराम से सुनना, क्लियर है, ठीक है। अपनी लुंगी को टाइट रखना, अब मैं जो समझाता जा रहा हूं देखना अच्छे समझ से जाना, ठीक है। बोर ने क्या कहा, बेटा मुझे पता था तेरे जैसा वायरस जरूर आएगा, तो मैंने एंटीवायरस पहले से बना रखा है, क्योंकि मैं रदरफोर्ड नहीं हूं, मैं तेरा अंकल बोर हूं, <laughs> ठीक है। इसने क्या कहा, मैं बोर हूं। प्रिंस सभी बात समझ में आ रही है क्या? ठीक है। अरे हंसी मजाक में जरूर पढ़ रहे हैं बेटा, लेकिन काम की बात है देखो, ठीक है, समझ में आ रहा है क्या? अपन अपने वर्जन में समझ रहे हैं, उन्होंने आपस में गालियां भी निकाली तो भी हमें पता नहीं है, लेकिन अपन अपने वर्जन में इस चीज को समझ रहे हैं, ओके, समझना बेटा। बोर ने क्या कहा कि मैं रदरफोर्ड नहीं हूं बेटा, ठीक है, हर कोई रदरफोर्ड नहीं होता, मैं तेरा अंकल बोर हूं, मुझे पता था तेरे जैसा वायरस आएगा, मैंने एंटीवायरस पहले से बना रखा था, ठीक है, लेकिन अकल के अंधे तो लुंगी उठा के भाग के आ तो गया, लेकिन रदरफोर्ड ने क्या कहा था, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्विंग करता है, लेकिन मैंने क्या बोला है, कानों के बटन खोल, द्वार खोल, मैंने बोला है इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है, ओके। फिर इसने कहा तो क्या हो गया, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करा, रिवॉल्विंग तो करता है ना, एनर्जी लॉस करेगा, न्यूक्लियस के अंदर चला, उसने कहा फिर बोल गया, चुप रहे तू खाली सुनता जा, ठीक है। मैंने क्या कहा, सुनता जा, तू मुंह बंद कर, अब की बार बोल गया तो देख लेना, ठीक है, चुपचाप कोने में बैठ जा और सुनता जाना। मैंने क्या बोला है, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या करेगा, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करेगा। उसने क्या कहा, उसने कहा कैसे, सुन तो सही, अपने प्रिंस की तरह उसके डाउट्स बहुत सारे थे, ठीक है। तो बोर ने क्या कहा, सुनता जा चुपचाप, कोने में बैठ जा, बीच में बोल गया तो अब की बार देख लेना, ठीक है, दो आदमी खड़े तेरे लिए पहले से मसाज के लिए, ठीक है। चलो बेटा देखो कहने का मतलब क्या, अब बोर ने इस बात को कैसे समझाया, बोर ने क्या किया, फिजिक्स का यूज किया बेटा, ओके, फिजिक्स का यूज किया, कैसे यूज किया बेटा समझना इस चीज को, <clears throat> चलो अच्छे समझना कैसे होता है लफड़ा, क्या होता है।
चलो देखो बोर ने क्या कहा बेटा कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या करता है, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है। ओके, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है। इसने कहा, मैंने ये नहीं कहा रिवॉल्विंग करता है, मैंने क्या कहा, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है। ओके ठीक है। अब इसने क्या किया, फिजिक्स का यूज किया। फिजिक्स का यूज कैसे किया, इसने क्या कहा, इलेक्ट्रॉन कैसा पार्टिकल है, negative charge particle. Okay, nucleus कैसा पार्टिकल है बेटा, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल। ओके, अब फिजिक्स के रूल के अकॉर्डिंग अगर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज पार्टिकल यानी अपोजिट चार्ज पार्टिकल आपस में पास पास है, उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई होगा या नहीं होगा? होगा बच्चों, क्लियर है। तो इसने क्या कहा, दोनों के बीच में क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई होता है। क्लियर है। इसको इन्होंने क्या बोला, अट्रैक्शन फोर्स, अट्रैक्शन फोर्स और कुलाम फोर्स भी इसे बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं, अट्रैक्शन फोर्स और कुलाम फोर्स। इसे मैं एफ सी भी बोल रहा हूं, कुलाम फोर्स। ओके, क्योंकि कुलाम ने बताया था कि दो चार्ज पार्टिकल होते हैं, उनके बीच में अट्रैक्शन या रिपल्सन फोर्स अप्लाई होता है, सेम नेचर के हैं या अपोजिट नेचर के, उस पर डिपेंड करेगा अट्रैक्शन है या रिपल्सन है। क्लियर है। कुलाम साइंटिस्ट ने बताया था। इस सभी तो चार्ज की यूनिट क्या होती है बच्चों, कुलाम अपन यूज करते हैं, याद है ना। क्लियर है। तो इसे कुलाम फोर्स भी कह देते हैं। क्लियर है। तो इन्होंने क्या कहा, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, न्यूक्लियस पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, तो फिजिक्स के रूल के अकॉर्डिंग उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई होगा, बिल्कुल होगा। लेकिन इलेक्ट्रॉन अगर मैंने क्या बोला है, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है, और कोई भी पार्टिकल सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करेगा तो इस पर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, बाहर की डायरेक्शन में एक क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स वर्क करता है बच्चों। कौन सा फोर्स वर्क करता है, सेंट्रीफ्यूगल। इसको मैं शॉर्ट में एफ सी एफ बोल रहा हूं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अब बच्चा कहेगा सर ये कौन सा फोर्स लॉन्च हो गया। चलो बच्चों प्रैक्टिकल लाइफ के कुछ एग्जांपल समझना। ओके बेटा, आपने देखा होगा नॉर्मली प्रिंस सभी अच्छे समझ जाना, खासकर बेटा ऑनलाइन वाले बच्चे और सामने जो बैठे हैं वो तो और इजी वे में समझ सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन वाले बच्चों की थोड़ी कनेक्टिविटी की अगर बात करें तो समझना बच्चों। नॉर्मली क्या करते हैं, ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, जनरल लाइफ के दो चार कुछ एग्जाम्पल समझना बेटा। बिल्कुल बेटा, हम जैसे मान लो बस में जा रहे हैं, ओके बस में जा रहे हैं, ये मान लो हम सब बैठे हैं, ठीक है, हम सारे लोग बैठे हैं बस में। चलो ये मोटा सा ड्राइवर बैठा है, ओके ठीक है बेटा, ये अपन मान ले बस में सारे लोग हम बैठे हैं। तो एक्चुअल में क्या होता है बेटा, आपने देखा होगा नॉर्मली क्या होता है, अगर ड्राइवर ने बस को क्या किया, राइट साइड में टर्न करवाया, तो हम पे भी क्या होता है, राइट साइड में फोर्स लगता है। यस और नो, यस और नो, हम पे भी राइट साइड में लग गया तो काम हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अरे बस इधर आएगी नहीं आएगी, आएगी बेटा, ये नेचर का रूल है बच्चों। ओके, नेचर का रूल है क्या, अगर कंडक्टर ड्राइवर क्या करता है, राइट साइड में बस को टर्न करवाता है तो रोटेट करता है, तो क्या होता है, हम पे किधर फोर्स लगता है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लेफ्ट साइड में, ताकि दोनों फोर्स एक दूसरे को बैलेंस कर ले और इजीली बस क्या करते हैं, डायरेक्शन चेंज कर सकती है। यस और नो, क्लियर है। लेकिन ड्राइवर ने क्या किया, जोश जोश में क्या किया, फुल स्पीड में बच्चों बस थी और उसने एक साथ क्या किया, रोटेट कर दिया, एक साथ स्टेयरिंग घुमा दिया बेटा, पूरा पूरा स्टेयरिंग, घर का फ्रस्ट्रेशन, वाइफ का फ्रस्ट्रेशन है, स्टेयरिंग भी निकाल दिया, ठीक है बेटा। तो क्या होगा, कोई चिप्स खा रहा था, कोई लॉलीपॉप चूस रहा था बेटा, कोई मोबाइल चला रहा था। कहने का मतलब क्या है, तुम सब लोग ऐसे बैठे थे, या तुम लोग मान कोई मान लो बेटा, हम सब लोग ऐसे बैठे थे, उसने क्या किया, फोर्स को बैलेंस करने का टाइम ही हमें नहीं दिया और बैलेंस कर दिया बेटा। यस और नो। कहने का मतलब क्या है, जो पैसेंजर इसके अंदर बैठे थे तो क्या किया, अगर वो फोर्स को बैलेंस कर लेते तब तो बस नहीं पलटती, लेकिन क्या किया इसने, जो जो उसमें एक साथ स्टीयरिंग घुमा दिया, तो क्या इसके अंदर जो बैठे थे उसने क्या किया, पैसेंजर को फोर्स को बैलेंस करने का टाइम ही नहीं दिया, उससे पहले काम हो गया। बात समझ में आई? इसका मतलब हम पे आउटसाइड डायरेक्शन में, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगता है, उसे क्या कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। क्लियर है? ठीक है बेटा। एक जैसे झूले वाला केस अपन देख सकते हैं बेटा, देखो मेले में वगैरह अपन जाते हैं बेटा, तो देखा होगा बेटा एक्चुअल में क्या होता है, जैसे एक तो होता है बेटा वर्टिकल वाला, ठीक है, मैं हॉरिजॉन्टल वाले की बात कर रहा हूँ बेटा, ओके। एक्चुअल में देखो झूले में क्या होता है, समझना इस चीज को। ऐसा अगर झूला होता है, ठीक है, मान लो बेटा झूले में क्या हो, कई सारे लोग बैठे हैं, ये झूले में बैठे हैं और ये क्या रोटेट करना स्टार्ट कर दिए, ओके। तो झूले में बैठे पहले तो क्या होगा, जो प्रिंस और छवि है वो आराम से बैठे हैं बेटा दोनों, किसी पर ले लो बेटा, प्रिंस छवि आराम से बैठे, क्लियर है। लेकिन जैसे ही रोटेट होना स्टार्ट हुआ तो क्या होता है बेटा, जो प्रिंस है मान लो वो क्या हो जाएगा, आधा बाहर लटक जाएगा, ठीक है, और ये छवि बैठा है इसके पैरों को पकड़ के, इसके पकड़ने के लिए, ठीक है, बाहर नहीं गिर जाए। कहने का मतलब क्या है, अरे देखा होगा जैसे ही ये रोटेट करना स्टार्ट होता है क्या होता है, प्रिंस आधा बाहर आ गया नहीं आ गया, क्यों? क्योंकि इस पर क्या था, ये इस फोर्स को बैलेंस करने के लिए इसने साइड से पकड़ के नहीं रखा था, तो क्या होगा, इस पर एक परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एक फोर्स लगेगा, इस वजह से क्या करता है, बाहर की तरफ अपने आप ये अट्रैक्ट होता है। समझ में आ गया, क्लियर है? तो छवि इसके पैरों को पकड़ के रखना, अरे क्लियर है। चलो बेटा एक आप ये देख सकते हो, एक बच्चों तो क्या होता है जो स्टैंडर्ड केसेस में अपन देखते हैं, जो फार्मूला रेसिंग कारें देखते हो आप, तो फिर भी पबजी के जमाने की हो बेटा, ठीक है। ये पहले क्या फार्मूला रेसिंग कार वगैरह होती थी, मतलब चैनल पर कई बार आती है बेटा, ठीक है, ज्योग्राफी चैनल पर भी कई बार दिखा देते हैं बेटा, वर्ल्ड की जो मतलब फार्मूला रेसिंग कार होती है, उसमें एक्चुअल में क्या होता है, बहुत बेटा मतलब स्पोर्ट्स कारें होती है, बहुत उनकी फास्ट स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि ड्राइवर का टैलेंट चेक करना तो ऐसे वही बात है, धक्के मार मार के तो चलवाएगा नहीं, ड्राइवर का टैलेंट क्या है, ठीक है। एक्चुअल में क्या स्पीड भी बहुत ज़्यादा होती है, और वहाँ जो कर्व होते हैं, टर्न होते हैं, वो भी बहुत ज़बरदस्त होते हैं बेटा, ताकि ड्राइवर का टैलेंट कितना है, ड्राइवर कर सकता नहीं कर सकता। देखा होगा कार पलटी भी खा जाती है बेटा, ठीक है, बैलेंस नहीं बन पाता। तो तो एक्चुअल में क्या होता है, जैसे एक्चुअल में क्या होता है, अब कार को कौन चला रहा है, अपना प्रिंस कार को चला रहा है बेटा, क्लियर है, ठीक है, और छवि इसके पास में बैठा है, ओके, ठीक है बेटा। तो क्या होगा, फुल स्पीड में बिल्कुल एकदम टॉप मोड पे बेटा, फ्लाइट मोड पे एरोप्लेन बना रखी है, अचानक क्या आ गया, यानी टर्न आ गया। ओके, तो फॉर्मूला रेसिंग कारों की स्पीड भी बहुत ज्यादा होती है, तो क्या होता है, यानी अचानक टर्न आ गया तो प्रिंस के पास और कोई ऑप्शन नहीं है, अरे सीधा वही बात है बेटा, गड्ढे ऊपर थोड़ी चढ़ा देगा बेटा, गड्ढे में थोड़ी कुदा देगा, अचानक इसे स्टेयरिंग घुमाना पड़ेगा, अचानक स्टेयरिंग घुमा देगा तो क्या होगा, पास में बैठा बेटा छवि जो फेसबुक चला रहा था बेटा, क्या होगा, अचानक गेट खुलेगा और छवि को बाहर ले जाएगा, बाहर पास होगा, ठीक है। थोड़ी देर बाद जब टर्न ले लेगा प्रिंस को पता चलेगा वो कहाँ गया रे, ठीक है, और छवि बाहर उठ के देखेगा मैं ऐसे यहाँ कैसे आ गया। कहने का मतलब क्या बेटा, जब स्पीड बहुत ज्यादा थी, स्पीड बहुत ज्यादा थी तो क्या हुआ बच्चों, अचानक इसने स्टीयरिंग को रोटेट कर दिया, अचानक इसने रोटेट कर दिया तो क्या हो गया, छवि को फोर्स को बैलेंस करने का टाइम भी नहीं मिला। टाइम कहाँ से मिला, जब मैसेज आया था उसका रिप्लाई करने का टाइम नहीं मिला उसे फेसबुक पे, ठीक है, कमेंट करने का टाइम नहीं मिला, कमेंट पढ़ने का टाइम नहीं मिला, तो फोर्स को बैलेंस करने का टाइम कहाँ से मिलेगा। अचानक देखो छवि कहेगा दो मिनट बाद मैं कहाँ हूँ, ठीक है, तुम वहां हो, नीचे मिट्टी में हो बेटा। ओके, बात समझ में आई क्या, क्यों? क्योंकि अचानक इस पर इतना फोर्स लगा है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कि यहाँ से उठकर क्या होता है, यहाँ शिफ्ट हो जाता है बच्चों, समझ अलग ही दुनिया में होता है बेटा। तो कहने का मतलब क्या, ये भी क्या है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है। मैंने क्या कहा, मैंने कुछ दो चार एग्जांपल दिए हैं, समझ में आ गया? यस और नो? अभिषेक, गौरव, बात समझ में आई? प्रिंस, छवि, समझ में आ गए होंगे अब तो? यस और नो? कभी तुम्हें झूले पे लटकाया, कभी तुम्हें बाहर फेंक दिया, अरे अब तो समझ में आ गया होगा। यस और नो? प्रिंस, छवि आ गया सर, बिल्कुल बेटा, तो ध्यान रखना। चलो बेटा, तो मेरा कहने का मतलब सिंपल सी बात है, ये मैंने बेटा मैंने जनरल लाइफ के कुछ दो चार एग्जांपल दिए, कहने का मतलब कि हंसी मजाक की बात अलग थी, लेकिन एक्चुअल फिजिक्स के अकॉर्डिंग देखें तो ये नेचुरली होता है बच्चों। क्या कि कोई भी सबस्टांस है जिसका कुछ ना कुछ मास है, अगर वो सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करेगा तो उस पर क्या होगा, आउटसाइड डायरेक्शन यानी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या होगा, एक फोर्स अप्लाई होगा, ठीक है, एक फोर्स अप्लाई होगा जिसको क्या बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। क्लियर है? ठीक है। तो बोर ने क्या कहा, इधर ध्यान दो बेटा, अब इस बात को समझना। बोर ने कहा इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है तो न्यूक्लियस की तरफ इस पर क्या होगा, एक तो अट्रैक्शन फोर्स लगेगा, क्लियर है, नो डाउट लगेगा, और लेकिन ये सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है, इस वजह से इस पर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में आउटसाइड डायरेक्शन में एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अप्लाई होता है, और दोनों फोर्स एक दूसरे को बैलेंस करते हैं, दोनों फोर्स एक दूसरे को बैलेंस करते हैं, इस वजह से इलेक्ट्रॉन इजीली रिवॉल्विंग करता जाता है। यस और नो? इस मार्कर की बात करूं बच्चों मैं कैसे, मान लो अगर मैं क्या करूं बच्चों, टेन न्यूटन फोर्स मेरे जो राइट हैंड है, इससे इधर ध्यान दो, मेरे राइट हैंड से मैं टेन न्यूटन फोर्स लगा रहा हूं, लेफ्ट हैंड से फाइव न्यूटन फोर्स लगा के इसे ऊपर की तरफ खींच रहा हूं, तो ये बताओ मार्कर किधर जाएगा, राइट हैंड की तरफ। क्यों? ये वाला फोर्स ज्यादा है, क्लियर है। अपोजिट कर दो बेटा, लेफ्ट हैंड से टेन न्यूटन, इससे फाइव न्यूटन लगाऊं, किधर जाएगा, ऊपर की साइड में ये फोर्स ज्यादा है, और अगर दोनों साइड इक्वल फोर्स हो तो किधर जाएगा, अरे किधर ही नहीं जाएगा बेटा, रेस्ट में नेट फोर्स कितना है जीरो, टेन प्लस टेन, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, इधर भी टेन है उधर भी मैच ड्रॉ। बात समझ में आ गई बेटा? वही बात है, इन्होंने क्या कहा, इलेक्ट्रॉन सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग क्यों करता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन व न्यूक्लियस के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स इलेक्ट्रॉन पर आउटसाइड डायरेक्शन में लगने वाले सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के इक्वल होता है, और दोनों फोर्स एक दूसरे को बैलेंस कर देते हैं। इस वजह से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन इजीली सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता है। क्लियर है? तो मेरा स्टेटमेंट क्या है, the attraction force applied between electron and nucleus is equal to centrifugal force applied on electron it outside direction. So electron can revolve easily in circular path. Yes और नो? इलेक्ट्रॉन व न्यूक्लियस के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स इलेक्ट्रॉन पर आउटसाइड डायरेक्शन में लगने वाले सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बराबर होता है। इस वजह से इलेक्ट्रॉन इजीली क्या करता है, सर्कुलर पाथ में रिवॉल्विंग करता जाता है। यस और नो? क्लियर है बेटा? यस और नो क्लियर है यहाँ तक? चलो बेटा, ये जो दो फोर्स हमने बोले हैं बच्चों, तो क्या कहा समझना अब इस चीज को, तो क्या कहेंगे, ये जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हमने बोला है बेटा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी एफ सी एफ, इसका फॉर्मूला होता है बेटा M V square upon R. ये फिजिक्स का फॉर्मूला है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है बेटा, M V square upon R. यानी किसी भी पार्टिकल का सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कैलकुलेट करना है तो क्या होगा, सीधी सी बात है बच्चों, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कब लगेगा, जब वो मूवेबल फॉर्म में होगा, रिवॉल्विंग करेगा। यस और नो? मूवेबल फॉर्म में है तो सीधी सी बात है वेलोसिटी होगी, कुछ ना कुछ वी होगा, और किसी एक्सिस के रेस्पेक्ट में रिवॉल्विंग करेगा नहीं करेगा। आर क्या हो गया, उस पॉइंट से डिस्टेंस होगी बेटा, समझ में आ गया। आर वो रेडियस होगी या डिस्टेंस होगी, एम उसका मास हो गया, तो mass multiply by square of velocity upon inversely proportional to distance या फिर रेडियस। क्लियर है? ये क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। क्लियर है? ठीक है बेटा। और दूसरा फोर्स इन्होंने क्या कहा, अट्रैक्शन फोर्स। अट्रैक्शन फोर्स, इसको अपने क्या बोला है बच्चों, कुलाम फोर्स। ठीक है, कुलाम ने क्या कहा, दो पार्टिकल के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स क्या होता है, दोनों के चार्ज का मल्टीप्लाई और बीच की डिस्टेंस का क्या होता है, इनवर्स स्क्वायर होता है। यस और नो? यस और नो? ये फिजिक्स में भी आपके काम आएगा। क्या बेटा, कि दो पार्टिकल के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स होता है वो क्या होता है, दोनों के चार्ज का मल्टीप्लाई, क्यू वन और क्यू टू। क्यू वन क्या है, पहले पार्टिकल का चार्ज, क्यू टू क्या है बेटा, दूसरे पार्टिकल का चार्ज, और आर स्क्वायर क्या है, दोनों के बीच की डिस्टेंस का स्क्वायर। समझ में आ गया? तो क्या कहेंगे, और के बच्चा कहेगा के क्या है, के यहाँ पर है कुलाम कांस्टेंट बेटा, कांस्टेंट लिखा जाता है इसको इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए। ओके, इसकी अपन बात करेंगे बच्चों। देखो क्या कहा, देखो नॉर्मली ये फॉर्मूला तो होता है फिजिक्स के अकॉर्डिंग, आप अपने इसे chemistry की टर्म में कन्वर्ट करते हैं तो मैं इसे क्या लिखूंगा, के, मैंने क्या कहा बेटा, क्यू वन पहले पार्टिकल का चार्ज, क्यू टू क्या है, दूसरे पार्टिकल का चार्ज। नॉर्मली टीचर डायरेक्टली लिखाते हैं बेटा, इससे बच्चा रटता है, लेकिन रटना नहीं है, समझना इस चीज को। मैंने क्या कहा, क्यू वन मतलब पहले पार्टिकल का चार्ज, क्यू टू क्या, दूसरे पार्टिकल का चार्ज। पहला पार्टिकल एक पार्टिकल है न्यूक्लियस, दूसरा पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन। अरे जिन दो पार्टिकल की अपन स्टडी करें, कौन है बेटा वो दो पार्टिकल, एक है न्यूक्लियस, दूसरा क्या है, इलेक्ट्रॉन है। न्यूक्लियस के चार्ज को बच्चों लिखा जाता है जेड ई से, न्यूक्लियस के चार्ज को क्या लिखा जाता है बेटा? जेड ई से। बच्चा कहेगा सर क्यों? क्योंकि हमें पता है न्यूक्लियस के चार्ज के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल होता है? अरे प्रोटॉन। सीधी सी बात है, न्यूक्लियस में हमें पता है कौन कौन से पार्टिकल होते हैं बच्चों, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन तो जीरो होता है, न्यूट्रॉन का चार्ज क्या होता है? जीरो। और हमें पता है प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, तो जितने प्रोटॉन होंगे न्यूक्लियस का चार्ज भी क्या होगा, उतने ही प्रोटॉन का मल्टीप्लाई होगा या नहीं होगा। वन प्रोटॉन है तो वन प्रोटॉन के चार्ज के इक्वल, टेन प्रोटॉन है तो टेन प्रोटॉन के चार्ज के इक्वल, यस और नो। और हमें पता है जेड क्या होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन के इक्वल होता है नहीं होता। तो इनडायरेक्टली जेड का मतलब होता है कितने प्रोटॉन है। सीधी सी बात है, एटॉमिक नंबर जितना होगा प्रोटॉन उतने ही होंगे, यस और नो। ई मतलब क्या, चार्ज ऑफ वन प्रोटॉन, क्योंकि हमें पता है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का चार्ज इक्वल होता नहीं होता, साइन का तो डिफरेंस होता है, बाकी चार्ज की वैल्यू तो सेम होती नहीं होती। ई मतलब चार्ज ऑफ वन प्रोटॉन, ठीक है। और जेड का मतलब क्या, नंबर ऑफ प्रोटॉन। मान लो इसकी एक प्रोटॉन की वैल्यू पुट कर देंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन टेन है तो मल्टीप्लाई बाय क्या कर देंगे, टेन। न्यूक्लियस का टोटल चार्ज आएगा नहीं आएगा? आएगा बेटा, क्लियर है, ठीक है। ये तो हो गया पहले पार्टिकल का चार्ज क्यू वन की वैल्यू। अगर हमने इसको पहला पार्टिकल माना है तो दूसरा पार्टिकल कौन है बेटा, इलेक्ट्रॉन। इसका चार्ज क्या, ई, समझ में आ गया। और बीच की डिस्टेंस का इनवर्स स्क्वायर यानी आर स्क्वायर, क्लियर है बेटा। तो क्या लिखा जाता है इसे, K Z E square upon R square, समझ में आ गया। ये क्या होता है बच्चों, अट्रैक्शन फोर्स को chemistry की टर्म में लिख दिया, जिसमें एटॉमिक नंबर भी आ गया, समझ में आ गया, क्लियर है। फिजिक्स में तो सीधा चार्ज से कर देते हैं, लेकिन अपने यहाँ चार्ज काम नहीं आएगा। अपने यहाँ पर क्या आता है, एटॉमिक नंबर, कि कौन से एटम की आप बात कर रहे हो उसी के रेस्पेक्ट में एटॉमिक नंबर आपको अप्लाई करना है, समझ में आ गया, क्लियर है बेटा। चलो बच्चों, तो ये अपने बात की अट्रैक्शन फोर्स और कूलाम फोर्स के बारे में। अट्रैक्शन फोर्स हो चाहे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हो, क्लियर है। यहाँ पर के जो हमने लिखा है बच्चों, के क्या होता है, इसको बोलते हैं बेटा कूलाम कांस्टेंट। ये क्या होता है, कूलाम कांस्टेंट। ओके, chemistry में अपने यूज तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा आइडिया रखना। फिजिक्स में आपके बार बार ये यूज होता है, क्योंकि फिजिक्स में जो आप कूलाम कॉन्सेप्ट है बेटा ये आप डिटेल से पढ़ते हो, ठीक है। गाउस लो, कूलाम लो, ये वो आपके पूरे डिटेल से एक एक चैप्टर है इन पर पूरा बच्चों। इसकी जो वैल्यू होती है वो nine multiply by ten to power nine है, ये इसकी एम के एस वैल्यू होती है। एक इसकी वैल्यू होती है बेटा वन, ये होता है सी जी एस वैल्यू, क्लियर। और फिजिक्स में एक जगह ओ लिखा जाता है, K is equal to one by four pi epsilon naught, ये के की वैल्यू ये भी लिखा जाता है बेटा कई जगह। के is equal to क्या होता है, one by four pi epsilon naught, ठीक है बेटा। एप्सिलॉन not क्या होता है, क्या होता है बेटा, बिल्कुल बेटा परमेबिलिटी, ठीक है। क्या होता है बेटा, जैसे इस नॉर्मली अलग अलग मीडियम के लिए इसकी वैल्यू अलग अलग होती है बेटा, ठीक है। ये होता है वैक्यूम के रेस्पेक्ट में स्टडी करते हैं बेटा, नोट बोला मतलब क्या, वैक्यूम के रेस्पेक्ट में, क्लियर है बेटा। तो क्या कहा, ये तो होता है बच्चों के कूलाम कांस्टेंट, अपने इतना यूज होगा K is equal to Coulomb constant, लेकिन फिर भी कहीं पर ये वैल्यू यूज हो जाए, थोड़ा सा मैंने आइडिया दिया है, क्लियर है। अब इन्होंने क्या कहा, यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स किसके इक्वल होगा, इनके कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग इन्होंने क्या कहा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स किसके इक्वल होता है बेटा, अट्रैक्शन फोर्स, यस और नो।
अरे दोनों इक्वल होते नहीं होते, तो दोनों को इक्वल कर सकते हैं या नहीं कर सकते? कर सकते हैं बेटा। दोनों को अगर मैं इक्वल कर दूं तो क्या करेंगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स किसके बराबर है, M V square upon R equal to, ये क्या लिखा अपन ने, K Z E square upon R square. काम खत्म। ये कॉन्सेप्ट मैं ब्लॉक कर रहा हूँ बेटा, डायरेक्टली भी काम आता है बार बार, M V square upon R equal to K Z E square upon R square, लेकिन आता कैसे है, समझ में आ गया? क्लियर है बेटा, कैसे बताया कैसे करना, यहाँ तक कोई डाउट? यस और नो? क्लियर है बेटा? चलो स्टेटमेंट लिखो, पहला तो हमने लिख लिया ना, इन्होंने क्या कहा, इधर ध्यान दो, electron revolves around the nucleus in a circular path, clear है। दूसरा स्टेटमेंट लिखो, लिखो लिखो, the attraction force, the attraction force applied between the attraction force applied between electron and nucleus, the attraction force applied between electron and nucleus, the attraction force applied between electron and nucleus is equal to is equal to centrifugal force is equal to centrifugal force applied on electron is equal to centrifugal force applied on electron in outside direction is equal to centrifugal force applied on electron in outside direction. So, so electron can revolve easily. So electron can revolve easily around the nucleus. So electron can revolve easily around the nucleus in circular path. Electron can revolve easily around the nucleus in circular path. बात समझ में आई बेटा? ये तो था बेटा इसके बोर मॉडल का मेन की कॉन्सेप्ट। ओके, इसी के बेसिस पे अपन कई सारे कॉन्सेप्ट और डिस्कस करेंगे बेटा नेक्स्ट लेक्चर में। यहाँ तक बात समझ में आई? यस और नो? प्रिंस, छवि, अभिषेक, गौरव, यहाँ तक कोई दिक्कत बेटा? यस और नो? ठीक है प्रिंस, छवि, यहाँ तक बात ठीक है, कोई दिक्कत बेटा यहाँ तक? यहाँ तक बोर मॉडल के क्वेश्चन बेटा अभी सोल्व मत करना, ठीक है। अभी तो नेक्स्ट लेक्चर बेटा सारे कॉन्सेप्ट, अभी ये काफी लेंथी पार्ट है बेटा, तो तीन चार लेक्चर का काम है ये, इसके सारे एप्लीकेशंस बताऊंगा, सारे क्वेश्चंस करेंगे घुमा फिरा के, क्योंकि स्टामा किया एग्जाम के, मैंने क्या कहा था, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इंपॉर्टेंट है वो क्या होगा बेटा, उस पर हमें हर क्वेश्चन भी डिस्कस करना।
क्या कहा? ई नोट, ई नोट क्या कहा बेटा? अलग अलग मीडियम्स के अकॉर्डिंग क्या होता है, उसकी परमिएबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है बेटा। बात समझ में आई क्या? क्या कहा? जैसे वाटर के अकॉर्डिंग क्या होता है बेटा, ठीक है, अरे वाटर के अकॉर्डिंग अलग होता है, एयर के अकॉर्डिंग अलग होता है बेटा, और क्या करते हैं ग्लास के अकॉर्डिंग ये अलग यूज करते हैं बेटा। तो अलग अलग मीडियम के अकॉर्डिंग एक कांस्टेंट वैल्यू होती है। बात समझ में आई क्या? तो ये ध्यान रखना, ये इसको बैलेंस करके लिखा जाता है। फिजिक्स में आप काफी सारे डिटेल से पढ़ोगे, बार बार ये चीजें आपकी बार बार यूज होगी बेटा, ये ध्यान रखना। क्या? बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल ध्यान रखना बेटा। तो कैसे करना क्या करना, ओके ठीक है। ई नोट, ये इसके जीरो साइन होता है तो ई नोट बोला जाता है। किसी अलग मीडियम की यूज करें तो ई आर भी लिख देते हैं इसे अलग अलग मीडियम्स के अकॉर्डिंग बेटा। क्लियर है? चलो यहाँ तक अच्छे से नोट करो बेटा, बाकी अपन डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में कैसे करना है क्या करना। क्लियर है? यहाँ तक नोट करो अच्छे से। चलो ठीक है बच्चों, देखो के की अपन बात करें, के एक्चुअल में क्या होता है बेटा, कांस्टेंट होता है, तो इसको क्या करेंगे, वैल्यू जरूर याद रखना बेटा। एक्चुअल में क्या करते हैं, ये तो मास और वेलोसिटी को अपने आप बैलेंस करके क्या करता है, कैंसिल आउट हो जाता है। ये खुद ही क्या है, एक कांस्टेंट यूज किया गया है प्रिंस, तो ये ध्यान रखना, इसकी यूनिट की जरूरत नहीं पड़ेगी बेटा। ये तो क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू है, तो सीधा अपन को वैल्यू के अकॉर्डिंग ध्यान रखना है। आ गया समझ में? ठीक है, हाँ बेटा बिल्कुल, वो तो अट्रैक्शन फोर्स के इक्वल हो जाएगा ना, इसी के अकॉर्डिंग हो जाएगा। ठीक है बेटा, चलो।